नमश्कार दोस्तो वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल देक्यूट ट्रेडर्स में दोस्तो आज में वीडियो में हम USD INR के अगले मूब के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे USD INR में दोस्तो लास्ट वीक जो हमने एक स्ट्रेटजी बताई थी एक option strategy जो हमने iron condor share की थी तो दोस्तों उसमें एक possible adjustment क्या हो सकती है उसके बारे में भी हम बात करेंगे और दोस्तों मैं बिल्कुल धन्यवाद देना चाहूंगा अपने दोस्तों का अपने members का हमारे 1.5 के subscribers अभी हो गए हैं हमारे videos देखने के लिए और हमें positive feedbacks देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक disclaimer रहेगा कि ये video educational purpose के लिए है आप हमारे analysis से agree भी कर सकते हैं disagree भी कर सकते हैं कोई भी position ले तो आप financial advisor से बात कीजिएगा हम आपके profit loss के लिए responsible चल रहे हैं और dollar index कैसे behave कर रहा है तो दोस्तों dollar index का weekly daily chart तो बड़ा अच्छा लग रहा है higher high pattern बनाने शुरू कर दिये हैं एक ऐसा माना जा सकता है कि एक support low बना दिया है 89.21 का इसने low बना दिया है तो दोस्तों एक बार weekly चार्ड में इसे confirm कर लेते हैं और weekly चार्ड में भी आप देखेंगे तो यह जो red candle है और जो एक resistance का zone बनाया था इसे cross करके अभी यह उपर की तरफ आ गया है लेकिन यह जो zone है जहां इसने एक retest करके भी एक resistance किया था तो दोस्तों अगर यह इस जोन के ऊपर 91.24 के हाई के ऊपर अगर यह ट्रेड करता है तो यह definitely एक यह short term support हम मान सकते हैं एक अच्छा base यहां बन जाएगा ऐसा हम मान सकते हैं अगर यह इस resistance के ऊपर ट्रेड करना शुरू करता है तो तो दोस्तों इस तरह से हम यूस्टी डॉलर इंडेक्स को देखते हैं तो डॉलर इंडेक्स बढ़ेगा तेजी में रहेगा तो ओविसली यूसदी ऑपरिशियेट होगी और हमें उसका इंबक्ट यूसडी ऑइंडेक्सरी और पर देखने को मिलेगा और हम यूसदी अएनव में हायर लेवल सुड कर सकते हैं यदि डॉलर इंडेक्स में तेजी आती है तो इसलिए हमें डॉलर इंडेक्सका क्योंकि डॉलर अभी सपोर्ट तोड़ा था उसने नीचे आया था तो हमें देखना यह बहुत जरूरी था कि डॉलर इंडेक्स किस तरह से बिहेव कर रहा है दूसरा दोस्तों यूएस में अभी इलेक्शन हुए थे अभी चैन की पोजीशन चल रही है तो उसमें भी कुछ उसमें अभी हमने देखा था लास्ट वीक भी हमने बात की दी दोस्तों टैनियर्ज के यल्ड भी उनके हाइर साइड में है तो दोस्तों इस से इंपक्ट डॉलर इंडेक्स पर आता है और डॉलर इंडेक्स का सीधा-स इंपक्ट यूएसडी पर भी हमें देखने को मिलता है जो करंसी हम ट्रेड करते हैं यूएसडी आयानर उसे में हमें देखने को मिलता है तो दोस्तों अब हम अपने यूएसडी आयानर के चार्ट पर आ गए हैं यह एक वीकली चार्ट है और इस वीकली चार्ट में यदि चाहूंगा दो पॉइंट व्यू से दोस्तों एक मेरे दोस्ते बात हुई थी तो उन्होंने मुझे एक चीज यह बताई थी कि देखिए एक तो इसमें कप Swiss Clay remain a मान लीजीए्ट कप एक युस्ती आयनार में तो तो दोस्तों वीकली चार्त विया थिया आप देखें गे तो दोस्तों USD INR में एक important जो मैंने observation की थी वो ये थी कि दोस्तों हम क्योंकि अपने पिछले महीने की कुछ videos में पहले हम Fibonacci के levels को देखते थे और हम इस zone से इसे test करते थे देखने की कोशिश करते थे तो दोस्तों यदि हम Fibonacci फिर से place करें यदि हम इन levels पे Fibonacci फिर से place करें और इस zone के बाद हमने पलट कर नहीं देखा था हमने यहां एक important resistance को भी यहां एक trend line के resistance को भी हमने यह break किया था तो दोस्तों इसलिए यह मैंने पहले भी आपको बताया था कि इस candle का low मैंने इसलिए लिया था और दोस्तों जब high तक Fibonacci place किया गया तो Fibonacci की importance अभी हमारे लिए इसलिए आ रही है क्योंकि Fibonacci के point of view से दोस्तों जैसे यह zone बना है 72.89 का dot 786 का zone बना है यहां इस zone पे इसने test किया था फिर यह उपर गया था फिर इसने यह resistance लिया था 75.04 के zone पे तो दोस्तों अब यह वापिस फिर इस zone के low पर आ गया है test करने के लिए आ गया है त 72.89 के नीचे आ जाती है तो हमें पूरी उमीद है कि यह 71.75 के level यानि इस low level को test करना चाहिए as per Fibonacci rules क्योंकि जब भी कोई closing नीचे आ जाती है जैसे आप इस candle को देखेंगे तो इसकी closing नीचे आई थी इस zone में नीचे आई थी तो यह इसके zone के low को test करता है ऐसा Fibonacci का नि premium को हम पढ़ते हैं तो अगर यह closing को इसके नीचे आती है तो हम उमीद करेंगे कि यह इस level को test करने आ सकता है नीचे की तरफ आ सकता है जो कि 71.75 के levels हमें अभी दिख रहे हैं तो दोस्तों इसलिए Fibonacci की हम importance देख रहे हैं और हम इसको आगे ध्यान रखेंगे इसके साथ स का यता है बिल्कुल सेम है और weekly trend line weekly resistance trend line अभी बिल्कुल plot हो रही है इसमें कोई भी changes नहीं आए हैं उसके साथ साथ दोस्तो weekly support यदि आप देखेंगे तो वह weekly support trend line के point of view से अभी यहां हमें नजर आ रहा है और इसे हम daily में plot करके आपको दिखा देदे हैं दोस्तो daily में यदि हम plot करना चाहें तो अभी daily में जो resistance है वो यहां shift हो गया है 73.5758 के levels पर shift हो गया है 73.58 के levels पर shift हो गया है उसका कारण यह है दोस्तों कि जब यह नीचे आके इसने retest किया था 73 के levels को और उसके बाद जब यह तेजी आई थी तो इसे major resistance इस zone में देखने को मिला था जो कि इस zone के retest के point of view से माना जा सकता है तो इस zone का जब retest हुआ इस zone में यहां यह retest किया गया और उसके बाद इसने इस candle में 12 तारिक की candle में दिखा दिया कि यह zone retest and fail हो गया है तो इसलिए अभी यह important resistance daily chart के point of view से बनता है और दोस्तों नीचे support की अधी बात की जाए तो support अभी हमारा support हमारा यह daily की last day की candle रहेगी जो जिसका low बनता है 73.05 तो यह हमारा support zone रहेगा daily के point of view से और daily के resistance point of view से अभी 73.58 के levels के बीच में हम trade कर सकते हैं इसके साथ दोस्तों आवगर hourly chart में यदि हम देखेंगे hourly chart को दोस्तों यदि आप squeeze करके देखेंगे तो आपको एक और चैनल नजर आएगा तो कि मैं देख रहा था और observe करने की कोशिश कर रहा था इस तरह से यदि आप इसे draw करते हैं यह थोड़ा rough drawing drawing हो सकती है दोस्तों आप इसे प्रॉपर भी कर सकते हैं तो यदि आप इस तरह से इसे draw करने की कोशिश करेंगे और इन चैनल को मीट करने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों यह एक चैनल formation हमें आवर्ली के point of view से अभी दिख रही है जो कि हम squeeze करके देख रहे हैं अगर यह चैनल को अगर यह चैनल को respect करता है तो दोस्तों यहां इस channel के low पर इसे resistance लेना चाहिए और यह धीरे धीरे नीचे की तरफ shift करेगा जो कि हमें Fibonacci भी confirm करेगा कि यदि weekly closing उसके नीचे आ Instagram तो दोस्तों यह चैनल भी देखते हैं यह कब तक चैनल चलता है और इसको भी हम observe करेंगे और अब data के point of view से बात कर लेते हैं दोस्तों कि एक बार मैं daily chart लगा देता हूं 27 लाग 26 लाग के around normal trading current month में चल रही है लेकिन next month जो forward month हैं आगे के February और March के हैं तो February में यदि हम देखें तो दोस्तों गैरा तारीक में 31,3,16,000 के around contracts का addition किया गया यानि इस दिन contracts को heavily add किया गया OI तेजी से बढ़ा और दोस्तों OI लगातार पिछले week में बढ़ता ही रहा है यानि contracts को आगे carry forward किया जा रहा है तो दोस्तों यदि हम गैरा तारीक के diagram को plot करना चाहे open interest को plot करना चाहे चार्ट में तो दोस्तों ये गैरा तारीक की candle है और गैरा तारीक की candle में यदि हम दोस्तों गैरा तारीक की candle में यदि हम एक OI का data देखते हैं तो ये गैरा तारीक की candle है दोस्तों और इस candle के क्योंकि ये नीचे आ गया था तो इस candle के बरकरार है और इसकी importance अभी रहेगी इस supply zone की importance रहेगी मेरा कहने का मतलब है दोस्तों क्योंकि data के point of view से जैसे हमने open interest का जो भी candle था हमने उसको place किया गहरा तारीक में हमने एक rectangle बना लिया एक place किया इसे तो इस rectangle की importance यह है दोस्तों कि यह supply zone बन गया है क्योंकि यह नीचे की तरफ आया इसलिए supply zone बन गया है तो अगर यह supply zone retest होता है तो उमीद रहेगी कि यह फिर से नीचे की तरफ आएगा और यह supply zone अगर break होता है उपर की तरफ candle बनती है तो आप फिलकुल भी short positions मत रखिएगा क्योंकि open interest के point of view से यह supply zone तयार हो गया है तो दोस्तों यह एक data के point of view से futures के data के point of view से एक आंकलन हमने निकाला है उसके साथ साथ दोस्तों यदि आप 72.5 का data में एक बर आपको बदाएता हूं put का 72.5 की put का data भी कुछी सी तरीके से confirmation दे रहा है जैसा कि गैरा तारीक में दोस्तों यहां सबसे जादा unwinding हुई थी sorry 73.5 की put का data देखना है 73.5 की puts में यदि आप देखेंगे तो गैरा तारीक में क्योंकि तेजी आ रही थी तो दोस्तों positions को add किया गया traded quantity oblique change in open interest में आप देखेंगे तो 9.77% open positions को add किया गया तो writers का ये मानना था कि put ये तेजी आ सकती है और ये उपर की तरफ जा सकता है लेकिन दोस्तों 12 तारीक में जैसे ही ये उस resistance को तोड़के नीचे की तरफ आया तो 12 तारीक में आप देखेंगे तो heavily करीब 11,000 contracts को unwind कर दिया गया करीब 11,000 से 12,000 contracts यानि 11% के लगब तो दोस्तों इससे हमें पता चलता है कि 73.5 की put में अभी recently विश्वास जो है writers का उतना ज्यादा नहीं रह गया है हाला कि 73.5 का अगर आप put की value देखेंगे तो वो 2.72 lakh अभी चल रही है जो कि आपने आप में बहुत अच्छी value है और उसका वीवैब भी 43 पैसे चल रहा है तो दोस्तों इसमें दो position इसमें दो conclusion निकलते हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसे 25 पैसे के वीवैब के बाद इसमें तेजी आई और ये नीचे की तरफ 25 पैसे के वीवैब तक गया तो दोस्तों 25 पैसे के वीवैब पे नीचे यदि ये trade करने लगे तो ये definitely put को zero करने की कोशिश करेगा और यदि ये 43 पैसा क्योंकि दोस्तों जब ये positions बन रही थी तो वीवैब लगबग इसी range में था 49 पैसा 42 पैसा 46 पैसा 56 पैसा तो दोस्तो 43 पैसा is normal position अभी क्योंकि इतनी heavy unwinding भी नहीं हुई है लेकिन अगर ये 43 पैसा अगर ये उपर की तरफ वीवैब बढ़ने लगता है ये 50s के level में वीवैब आने लगता है तो दोस्तो जरूर इसमें heavy unwinding होगी और writers अपनी position को तेजी से छोड़ना शुरू कर देंगे तो दोस्तो writers अभी उमीद कर रहे हैं कि एक pullback आएगा और एक pullback में वो अपनी positions को close कर लेंगे इस तरह से मैं इस data को 73.5 के put के data को देख रहा हूँ और दोस्तो अगर आप वैसे अगर आप highest open interest के point of view से देखना चाहें तो 73.5 पे अभी 73.5 पे call side में और 73 में put side में अभी highest open interest trade कर रहे हैं और 73 और 73 में ही अभी premiums भी सबसे highest trade किये गए हैं दोस्तो 74 इंदा मनी है इंदा मनी में अभी premium का addition हुआ है लेकिन अभी हम इसे importance नहीं देंगे क्योंकि इसमें अभी open interest उतना अच्छा नहीं था इसके अलावा दोस्तो straddle का चार्ट यदि आप देखेंगे तो straddle के चार्ट में 15th January का जो data है अगर आप इन दोनों को देखेंगे तो हमारा जो similar और highest open interest का जो rule बोलता है वो 73.5 को importance दे रहा है क्योंकि ये दोनों ही value धाई लाग से उपर चली गई है तो दोस्तो एक छोटा सा pullback भी आता है तो 73.5 के put writers अपनी position को close कर लेंगे आसानी से close कर लेंगे और ये value or decay हो जाएगी इसका जो straddle की value है वो or decay उन्हें मिल जाएगा और दोस्तो अभी recently 73 की put में अगर आप changing open interest देखेंगे तो 73 की put में एक बहुत अच्छा support यहां positions बनाई गई है उसके हलावा दोस्तो higher side में call side में अभी जो positions को है वो close किया जा रहा है इसका मतलब भी profit bookings की जा रही है और अपनी positions को नीचे की तरफ shift किया जा रहा है जैसा कि last trading session में 73.25 तक अपनी positions को लाया गया इसी तरह दोस्तो last trading session में यदि आप देखेंगे तब भी यही position चल रही थी 73.5 पे positions को लाया गया था और higher side की जो positions थी उन्हें profit booking की जा रही थी close किया जा रहा था इसके अलावा दोस्तों पिछले trading session में भी और इसमें भी 73 में अभी 73 में open interest को add किया जा रहा है इसका मतलब 73 को अभी हमारे अभी हमारे ट्रेडर 73 को एक बहुत-बहुत important support के रूप में देखते हैं और दोस्तों चार्ट पैटर्न भी 73 को एक important support के रूप में बताता है प्राइज एक्शन भी 73 पे cup and handle बना रहा है उसके अलावा दोस्तों फिपो नाचीवी 72.89 के लेवल के नीचे यादि ट्रेड करता है तो उसको importance देने की बात कर रहा है तो दोस्तों हम एक बहुत अच्छे support zone पर खड़े हैं इसी वज़े से एक option की strategy मैंने इसी वज़े से मैंने 72.75 और 72.5 की puts को naked right करने के लिए लिखा था क्योंकि अगर ये नीचे आता है और हमारी puts को अगर ये उपर जाता है यहां से bounce करता है और इस supply zone को test करने जाता है तो दोस्तों हम 72.5 और 72.75 की puts में अभी profit book कर सकते हैं और यदि ये नीचे आता है तो दोस्तों हम अपनी future long position से बच जाएंगे क्योंकि as per put call parity rule 72.5 की put को short करने का मतलब यही है कि हमने future long किया है और in the money की call right की है तो दोस्तो 72.5 की put के आसपास ये यदि आएगा तो हम उस put को या तो roll down करेंगे या फिर हम वहां से future कि अपनी one ratio 5 की strategy जो मैंने अपनी last video में भी बताया था जो हमने ये इस video में भी बताया था usd.inr की consistent income strategy वीडियो में भी बताया था तो one ratio 5 strategy हम उस lower level से शुरू कर सकते हैं जिसे हम one ratio 3 या one ratio 4 से शुरू कर सकते हैं तो दोस्तों ये video आप देखेंगे तो आपको समझा जाएगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि 73.75 पे naked put right करने का logic ही यही है कि यदि वो नीचे आता है तो हम उस put में profit yellows जो भी हो से book करके हम वहां से उन level से अभी current level से अपनी strategy को ना शुरू करके हम उन level से अपनी strategy को शुरू करें तो हमें 25 से 30 पैसे का भी नीचे की तरफ gain हमें जादा import value मिल जाएगी तो दोस्तों इस तरीके से यह data मैंने बनाया है अब मैं बात करता हूँ आपसे जो हमने strategy last time share की थी हमने 73.5 में ironfly बनवाई थी 73.5 में ironfly बोला था कि 73.5 की दोनों values को short कर सकते हैं और 74 और 73 की call or put long कर सकते हैं तो दोस्तों अभी recently भी अगर आप देखेंगे तो इन values में जो अभी 15 तारिक में जो closing की values हैं अगर आप उन्हें भी value add करते हैं तब भी आप neutral position पे चल रहे हैं अगर आपने values में थोड़ा सा भी mismatch लिया होगा तो आप अभी neutral position पे चल रहे हैं जो profit and loss है एक lot पे वह 25 पैसे अभी दिखा रहा है तो दोस्तों अगर आप इसको नहीं मानते brokerage भी जाएगी तो आप यह मान सकते हैं कि अब भी आप इतना नीची आने के बावजूद भी आप neutrally neutral trade कर रहे हैं तो दोस्तों इसकी क्या adjustment हो सकती है इसकी adjustment तो दोस्तों य है रहेगी कि आप weekly की call weekly की 73.5 की call जो की तीन पैसे तीन पैसे पर trade कर रही है उसे बेच सकते हैं और उसके बाद अगर वो नीचे जाता है तो 73.25 की call पर shift कर सकते हैं तो उसमें दोस्तों क्या होगा अगर यह reversal आता है bounce आता है तो आपको इस value में आप आप यहां कहीं trade कर र profit की طرف यह लेके जाएगा यह graph profit की तरफ लेके जाएगा यह position profit की तरफ आपको लेके जाएगी और आपका जो loss है वो neutralized हो जाएगा call का जो loss रहेगा वो neutralized हो जाएगा और उसमें आपको time value भी मिलने वाली है जैसे जैसे दिन भी देंगे और दूसरी चीज आप दोस्तों य यह option chain है तो आप 73.25 की call write कर सकते हैं .15.75 और 73.75 की call long कर सकते हैं 5 पैसे पे दोस्तों अगर आप इसे plot करते हैं पांच पैसे पे लॉंग कर रहे हैं 15.75 पे शॉट कर रहे हैं दोस्तों कुछ इस तरीके का graph बनेगा जिसमें आपका ब्रेक इवन है लोवर साइड में वह 73.02 पर शिफ्ट हो जाएगा और आपको नीचे की तरफ consistent loss एक consistent loss बन जाएगा यानि आपका जो loss maximum हो सकता है वो हमारा control में आ जाएगा उपर की तरफ दो तो 73.61 की value पे आपका break even रहेगा और उसके बाद loss आपका बढ़ना शुरू हो जाएगा तो अगर यह उपर की तरफ आता है तो पहले आपकी profit position में आएगा यानि यह उपर की तरफ आएगा तो पहले 73.5 जो आपकी max profit position है उसमें आएगा तो आप कहीं भी पीच में अपना profit percentage देखके positions को close कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों एक और जो मुझे समझ आई थी जो एक और मैं आपको strategies में बताना चाहूंगा कि जैसे यह हमारा iron fly है तो हम 73 पर एक और iron fly बना देते हैं 73 पर एक और iron fly बनाने के साथ-साथ हम उसमें जो उपर की side की protection होगी call side की protection होगी वो नहीं लेंगे call side की protection हम इसलिए नहीं लेंगे ताकि क्योंकि तेजी आती है यदि तेजी आई तो हमें इस initial position में ही profit दे देगा तो दोस्तों अगर हम 73 पर call और put का एक और iron fly बनाना चाहते हैं तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा 73 की call को भी short कर दें और put को भी short कर दें 73 की values हम देख लेते हैं दोस्तों call और put की 28 पैसा और 1475 उसके अलावा दोस्तों हम put side में put side में support ले लेते हैं नीचे की तरफ 72.75 पर ही ले लेते हैं दोस्तों ये graph कुछ इस तरीके से बना जिसमें 72.76 हमारा break even नीचे की तरफ shift हो गया और उपर की तरफ 73.62 आ गया तो दोस्तों उपर की तरफ हमें maximum loss है लेकिन उपर की तरफ आने से पहले ये पहले हमारे profit zone में आएगा और profit zone में आएगा तो हम कोई भी percentage profit percentage देखके इसे book कर सकते हैं या positions को फिर से adjustment के लिए सोच सकते हैं अब दोस्तों इस position में आप एक चीज ध्यान देंगे जो हमारी पहले iron fly थी हमने एक और iron fly 73 पर बनाई है लेकिन उसमें हमने जो call side की protection होनी चाहिए थी वो नहीं ली क्योंकि उपर की तरफ ये जाएगा तो हमें initial वाली strategy में ही पैसा दे देगा इसलिए हम call side की protection नहीं ली अब दोस्तों आप इस स्ट्रेटजी में एक चीज यह देखेंगे कि से put को हमने short किया है और पहले हमने put को long किया था तो put short और put long लेने का कोई logic नहीं बनता तो इसलिए आप इन positions को हटा दीजिए तो इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि आप अगर इस वैट आप अपनी initial iron fly को adjust करते हैं और अभी adjust करना चाहते हैं और आप इस तरीके से adjust करना चाहते हैं जैसे मैं आपको बता रहा हूं तो लगबग दो दो सोरी एक पैस 1.0.0175 आप बुक कर लेंगे यानि दो पैसे के लगबग आप देड़ से दो पैसे के बीच में आप बुक कर लेंगे तो आप उसे बुक कर लीजिए उस profit को बुक कर लीजिए उसके अलावा उसके अलावा आपको क्या positions लेनी है call को short करना है 73 की और 72.75 की put को long करना है तो दोस्तो इस तरह से आप इसे adjust कर सकते हैं और आपको break even सेम आ जाएगा जैसा कि हम एक iron fly बना रहे थे जिसमें हम higher side की protection नहीं ले रहे थे तो दोस्तो उमीद करता हूँ ये बात मेरी आपको समझाई होगी और नहीं तो आप rewind करके एक बार में mail कर दीजेगा दोस्तो mail के लिए important खास बात यह है कि आज जो भी mails मेरे पास आये हैं आज समय का अभाव रहेगा तो मैं एक से दो दिन में सभी mails के reply कर दूंगा और उनको जो भी sheets या requirement भेजी है as per my rules मैं उन्हें भेज़ दूंगा जो भी sheets मैं भेजता हूँ वो नए भी भेज़ दूंगा तो दोस्तों उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा समझाया होगा आप कोई भी क्वेरी होता हमें mail कर सकते हैं दाक्यूट्रेडर एट जीमिल डॉट कोम आप हमें फोलो कर सकते हैं ट्वीटर पर एडड़ एक्यूट्रेडर ह हमारा टेलिग्राम चैनल भी है आप उसे जॉइन कर सकते हैं ठेंक यूट्रेडर है